दोस्तों, HIMGUARD RO scale में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज कुछ साथी हमारे पूछ रहे थे कि सर जो हम CTO यूज़ करते हैं कमर्शियल RO में, जैसे 50 लीटर का RO है और उसमें GAC यूज़ करते हैं, उसका प्राइस क्या है, और बेसिकली CTO water filter और GAC में क्या डिफरेंस होता है और किस किस साइज़ में आते हैं। दोस्तों, जो CTO और GAC 10 इंच साइज़ में भी आते हैं और 20 इंच साइज़ में भी अवेलेबल होते हैं। GAC फ़िल्टर में और CTO में डिफरेंस क्या है? दोस्तों, दोनों ही फ़िल्टर कार्बन ग्रेनुअल्स के साथ बने होते हैं। दोस्तों, CTO और GAC दोनों ही कोकोनट शेल से बने होते हैं और दोनों का काम है टेस्ट बनाना पानी का और केमिकल रिमूव करना। मतलब होता है ग्रेनुअल activated carbon. इसके अंदर छोटे छोटे पीसेस के रूप में कार्बन के ग्रेनुअल्स फिल किए होते हैं जो अंदर से लूज़ होते हैं। एक तरफ से पानी अंदर जाता है और ग्रेनुअल्स के साथ रिएक्शन करता है, केमिकल रिएक्शन करता है और उसमें जो केमिकल्स होते हैं, पेस्टिसाइड्स होते हैं पानी में, वो एड्जॉर्प्शन प्रोसेस के थ्रू, केमिकल रिएक्शन के थ्रू जो पानी में से एब्जॉर्ब हो जाते हैं। पानी क्लोरीन रहित हो जाता है और केमिकल रहित हो जाता है। इसके अलावा जो ऑर्गेनिक्स नेचुरल जैसे पत्ते हो गए, पत्तों की वजह से अगर पानी में ज़्यादा देर तक रहें उनका कलर चेंज हो जाता है पानी का, तो उस पानी में से जो कलर है उसको भी ये रिमूव करता है और पानी का टेस्ट भी इम्प्रूव करता है। और इसका जो ख़ास बात यह है दोस्तों, इसमें फ्लो रेट ड्रॉप नहीं होता है और इसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छी लाइफ इसकी रहती है। बाउल में दूसरे नंबर का जो बाउल होता है उसमें डालते हैं। अब हम CTO की बात करते हैं। दोस्तों, CTO का मतलब होता है क्लोरीन टेस्ट ऑर्डर रिमूवल। पानी में जो भी किसी तरह की स्मेल होती है, बैड ऑर्डर जैसे कहते हैं, उसको रिमूव करता है। यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर होती है। इसको तैयार करने के लिए जो कार्बन ग्रेनुल्स का पाउडर होता है उसको कंप्रेस किया जाता है कुछ इनऑर्गेनिक मटेरियल के साथ और एक स्पेशल स्ट्रक्चर सिलेंड्रिकल तैयार की जाती है। हम तीसरे बाउल में जो 20 इंच का होता है उसमें डालते हैं। इसका प्योरीफिकेशन का तरीका अलग है दोस्तों। ये जैसे हम स्पन फिल्टर डालते हैं प्री फिल्टर में, उसी तरह से स्पन फिल्टर की तरह इसको प्री फिल्टर में 20 इंच के डालते हैं। दोस्तों, इसकी प्योरीफिकेशन सरफेस के थ्रू होती है। यहाँ से पानी इसके साथ चारों तरफ टच करता है और प्रेशर की वजह से जो प्योर पानी है वो इसके अंदर से होकर बाहर आता है। इस टाइम के दौरान जितनी भी क्लोरीन पानी में होती है या उसके रेजिड्यूल्स होते हैं उसको रिमूव करता है, पेस्टिसाइड को रिमूव करता है और इसका दोस्तों जो पोर साइज़ है वो फाइव माइक्रोन होता है, जिसका मतलब है कि ये साथ साथ फिज़िकली भी काम करता है। जो GAC है वो केमिकली काम करता है इसका, क्योंकि जो स्ट्रक्चर होता है वो यूनिफॉर्म नहीं होता, लूज़ ग्रेनुअल्स होते हैं इसमें। इस सरफेस पे पानी जो है प्योरीफाई होता है, उसमें से केमिकल रिमूव होते हैं और जो प्योर पानी है वो यहाँ से होकर इस तरफ से बाहर आता है। अगर अंदरली साइड देखेंगे तो ये पोर्शन यहाँ से प्योर पानी अंदर ही आता है और यहाँ से बाहर आता है। कि हम प्राइस की बात करें दोनों का दोस्तों प्राइस 600 से लेकर 800 रुपये तक होता है। और लाइफ की बात करें तो लाइफ ज़्यादा ग्रैनुअल activated carbon की होती है, लेकिन अगर पानी की क्लैरिटी की बात करें, पानी को ज़्यादा प्योर carbon block या CTO करता है, क्योंकि इसका जो पोर साइज़ है वो फाइव माइक्रोन्स है, तो ये फिजिकल इम्प्योरिटी भी निकालता है और केमिकल्स इम्प्योरिटी को भी रिमूव करता है, लेकिन ये थोड़ा कॉस्टली होता है एज़ कंपेयर टू GAC. दोस्तों इसकी लाइफ तकरीबन जब बारह हज़ार लीटर पानी इसमें से पास हो जाए तो हमें ये बदल देने चाहिए CTO भी और GAC भी। CTO जल्दी ब्लॉक हो जाता है क्योंकि इसके सरफेस पे डस्ट वगैरह जमा हो सकती है, क्योंकि ये एक यूनिफॉर्म इसकी स्ट्रक्चर है और फाइव माइक्रोन का इसका पोर साइज़ है। लेकिन इसमें क्योंकि अंदर से पानी होकर जाता है तो इसके अंदर रेस्ट्रिक्शन नहीं है, तो इसलिए ये जल्दी ब्लॉक नहीं होता है। और carbon block पानी बेहतर देता है, लेकिन ये हमें जल्दी चेंज करना पड़ता।